हम सभी लोगों ने अपने सुबह नाश्ते में चाय के साथ ब्रेड ज़रूर खाया होगा। क्या आपको पता है कि ये ब्रेड कैसे बनता है? अब ब्रेड जो है उगाया तो जाता नहीं है, जैसे गेहूँ धान उगाया जाता है उस तरीके से, या फिर जैसे फल जो है पेड़ पे लगते हैं वैसे ब्रेड तो लगता नहीं, ब्रेड को बनाया जाता है। अब ब्रेड बनता कैसे है? तो ब्रेड को बनाने के लिए पहले हमें क्या चाहिए होता है, ईस्ट होता है, वाटर, सॉल्ट और ग्रेन। इन सबको यूज़ करके हम क्या करते हैं, इनको मिक्स करते हैं। मिक्स करने के बाद इसको थोड़ी देर के लिए रख दिया जाता है रेस्टिंग पेज पे, जहाँ पर ये जो है आपस में घुलते हैं। उसके बाद फिर इसको नीडिंग की जाती है, यानी कि साना जाता है, मिलाया जाता है, जैसे आटा गूंथना होता है तो इस तरीके से इसको नीडिंग की जाती है। उसके बाद फिर इसको जो है रख दिया जाता है जहाँ पर ये फूलता है, ठीक है। ईस्ट होता है तो ईस्ट क्या करता है, उसको फुलाता है। उसके बाद इसको जो है शेप दिया जाता है। शेप देने के बाद इसको जो है बेक किया जाता है। बेक यानी कि पकाया जाता है, और पकाने के बाद फिर फाइनली आपके सामने ये ब्रेड जो है बनकर तैयार हो जाता है। क्लियर। तो ये जो है पूरा स्टेप बाय स्टेप जहाँ पे एक्टिविटीज़ परफॉर्म करनी पड़ती है, जिसके बाद फिर आपको जो है ब्रेड मिलता है, जिसको हम चाय में, चाय के साथ खाते हैं। तो ईस्ट, वाटर, सॉल्ट, ग्रेन, इसका यूज़ करके हमने जो है मिक्सिंग की, मिक्सिंग करके इसको नीडिंग किया, उसको राइजिंग की, उसको शेप दिया, उसके बाद पकाया और फिर आपके सामने पैकेट में ब्रेड जो है वो पैक होकर आपके घर पे आ जाता है। तो इस ब्रेड को बनाने के लिए हमने जो है यहाँ पर कुछ इंग्रेडिएंट्स का यूज़ किया, ईस्ट, वाटर, सॉल्ट, ग्रेन। तो इस इंग्रेडिएंट्स को हम क्या कहते हैं, रॉ मटेरियल कहते हैं या फिर इनपुट कहते हैं। रॉ मटेरियल कहने का मतलब क्या हो गया कि कच्चा माल। तो इन सब का यूज़ करके हमने जो है फिनिश्ड प्रोडक्ट, फाइनल प्रोडक्ट क्या बनाया, ब्रेड बनाया। तो इसको हम फिनिश्ड प्रोडक्ट या फिर आउटपुट भी कहते हैं। क्या हो गया, ब्रेड। तो रॉ मटेरियल क्या हो गया, ईस्ट, वाटर, सॉल्ट, ग्रेन, ये सब रॉ मटेरियल हो गए किसके लिए, ब्रेड को बनाने के लिए। और जो फाइनल प्रोडक्ट बना, इन सबको ईस्ट, वाटर, ग्रेन और सॉल्ट को यूज़ करके, मिक्स करके, नीट करके, राइज करके, शेप देके, बेक करके, उससे हमारे पास जो फाइनल प्रोडक्ट आया, फिनिश प्रोडक्ट आया, वो क्या हो गया, वो ब्रेड हो गया। तो ये जो पूरा, अ, सिस्टम है कि इंग्रेडिएंट्स का यूज़ करके, रॉ मटेरियल का यूज़ करके फिर आपने जो उसको कन्वर्ट किया ब्रेड में, इसी को क्या कहते हैं, Production कहते हैं। क्लियर। तो conversion of raw material into finished product is called production. तो यहाँ पर आपने क्या किया, रॉ मटेरियल जो इनपुट्स थे उनको आपने कन्वर्ट किया किसमें, ब्रेड में। तो इसी को क्या कहा जाता है, Production कहा जाता है। क्लियर। मैन्युफैक्चरिंग जो आप कहते हो तो वही चीज़ क्या है, Production है। तो production is the process of making और manufacturing goods and products from raw material और कंपोनेंट्स। तो जो डिफरेंट डिफरेंट कंपोनेंट्स होते हैं, फिर इनपुट होते हैं, फिर रॉ मटेरियल होते हैं, उनका यूज़ करके जब आप फिनिश प्रोडक्ट बनाते हो या फिर कोई प्रोडक्ट बनाते हो तो उसी को हम क्या कहते हैं, उस पूरे प्रोसेस को Production कहते हैं। तो pro-, Production क्या हो गया, प्रोसेस है, यानी कि वो डिफरेंट डिफरेंट एक्टिविटीज़ जो आप परफॉर्म करते हो रॉ मटेरियल को फिनिश प्रोडक्ट में कन्वर्जन करने के लिए, कन्वर्ट करने के लिए, उसी को Production कहा जाता है। तो in other words, production takes input and uses them to create an output which is fit for consumption. तो आपने पीछे फिगर में देखा कि वहाँ पे क्या किया, आपने इनपुट का यूज़ किया, इनपुट यानी रॉ मटेरियल का यूज़ किया, जो व्हीट था, ग्रेन्स था, ईस्ट था, वाटर था, सॉल्ट था, उनको यूज़ किया। यूज़ करके आपने उसको क्या किया, आउटपुट निकाला। आउटपुट क्या आया, ब्रेड आया, जो कि आप कंज्यूम कर सकते हो। तो ये पूरा क्या हो गया, Production हो गया। तो अकॉर्डिंग टू एडम स्मिथ, उन्होंने क्या कहा कि production means the creation of material और टेंजिबल गुड्स। तो Production का मतलब क्या हुआ कि आप यहाँ पर क्या है, कोई ना कोई टेंजिबल गुड्स या फिर कोई ना कोई मटेरियल प्रोड्यूस कर रहे हो या बना रहे हो, तो उसी को हम क्या कहते हैं, Production कहते हैं। तो ब्रेड ऑलरेडी बना या फिर जो है उसको उगाया नहीं जाता है, फिर पेड़ पे नहीं लगता है, उसको बनाया जाता है। तो बनाया जाता है यानी उसमें एक Production प्रोसेस इन्वॉल्व होता है। तो Production क्या हो गया, conversion of input into output या फिर मेकिंग और manufacturing goods and products from raw material और कंपोनेंट। क्लियर। तो अकॉर्डिंग टू ए एच स्मिथ, उन्होंने क्या कहा कि production is the process that creates utility in goods, यानी कि जो गुड्स थे उसमें कुछ यूटिलिटी लाता है, उसमें कुछ बेनिफिट्स लाता है, उसमें फॉर्म यूटिलिटी, प्लेस यूटिलिटी, अलग अलग टाइप के यूटिलिटी होते हैं जो कि हम आगे डिस्कस करेंगे। तो यूटिलिटीज जो है, यूटिलिटी यानी कि बेनिफिट्स जो है वो गुड्स में ऐड करता है, that creates utility in goods. अब भाई आप ग्रेन है, ईस्ट है, वाटर है, सॉल्ट है, इसको ये ऐसे ही नहीं खा सकते थे, लेकिन उनका यूज़ करके, उन इनपुट्स का यूज़ करके आपने प्रोसेस एक्टिविटीज़ परफॉर्म की और आपने ब्रेड बनाया। तो उन्हीं रॉ मटेरियल्स में आपने क्या किया, यूटिलिटी ऐड कर दी। तो Production प्रोसेस के जरिए आपने रॉ मटेरियल को गुड्स में कन्वर्ट किया, ब्रेड में कन्वर्ट किया और ब्रेड में यूटिलिटी आ गई। अब आप जो है ब्रेड को खा सकते हो। क्लियर। तो यूटिलिटी यानी कि बेनिफिट जो है आप गुड्स में ऐड करते हो। तो production is the process that creates utility in goods, goods में बेनिफिट ऐड करता है। तो Production क्या हो गया, production is the process that add benefits into the goods that can be consume और that can be used. Clear. तो अब ये जो Production प्रोसेस आपने देखा, ये जो पूरा Production प्रोसेस आपने देखा, इसी तरीके से अलग-अलग प्रोडक्ट को बनाने के लिए अलग-अलग स्टेप्स फॉलो किए जाते हैं। अब जैसे कार की मैन्युफैक्चरिंग है तो उसमें अलग एक्टिविटीज़ परफॉर्म की जाती हैं, अलग रॉ मटेरियल उसमें होता है, इनपुट्स उसमें अलग होते हैं। तो मोबाइल का मैन्युफैक्चरिंग करना है तो उसमें अलग इनपुट्स होंगे, अलग Production प्रोसेस होगा। क्लियर। तो Production प्रोसेस हर प्रोडक्ट के लिए तकरीबन अलग होता है। लेकिन यहाँ पर जो है Production करने के लिए, किसी भी प्रोडक्ट को बनाने के लिए कुछ चीज़ें रिक्वायर्ड होती हैं। क्या क्या रिक्वायर्ड होती हैं? सबसे पहली चीज़ आपके पास क्या होना चाहिए, आपके पास रॉ मटेरियल होना चाहिए, यानी कि नेचुरल रिसोर्सेज होने चाहिए। उन्हीं का तो यूज़ करके आप जो है कन्वर्ट करोगे, तो यानी कि आपको लैंड की रिक्वायरमेंट होती है। लैंड कहने का मतलब यहाँ पे नेचुरल रिसोर्सेज जो कि हमें प्राकृतिक रूप से मिलते हैं। क्लियर। तो लैंड हो गया। अब इसके बाद जो है आपको ज़मीन तो हो गया, नेचुरल रिसोर्सेज हो गए, आपको मिल गया। अब उसको जो Production के प्रोसेस होते हैं, यानी नीडिंग करनी है, रेस्टिंग करनी है, मिक्सिंग करनी है, शेप देना है, पकाना है, ये कौन करता है? ये ह्यूमन रिसोर्स करते हैं, यानी कि आदमी लोग करेंगे। तो यानी कि आपको लेबर की रिक्वायरमेंट होती है। क्लियर। लेबर की रिक्वायरमेंट क्यों होगी? जिससे कि उस इंग्रेडिएंट्स को, उस इनपुट को आप जो है उसको नीट करें, रेज करें, शेप दे, पकाएँ, ठीक है, यानी कि उनको जो है Production प्रोसेस की जो एक्टिविटीज़ होती हैं उसको आप परफॉर्म करें। उसके बाद अब इन सब कामों के लिए आपको जो है क्या चाहिए होगा, कैपिटल भी चाहिए होगा, आपको मशीनरी चाहिए होगी, आपको फाइनेंस की रिक्वायरमेंट होगी, लेबर को पैसे देने हैं, नेचुरल रिसोर्सेज को परचेज करने के लिए पैसे देने हैं, क्लियर, मशीनरी, बिल्डिंग्स, इन सब चीज़ की रिक्वायरमेंट होगी, स्टोर करने के लिए जगह चाहिए होगा, तो इन सब की रिक्वायरमेंट होगी, तो कैपिटल हो गया। क्लियर। और वहीं पे ये सारी एक्टिविटीज़ परफॉर्म कौन करेगा, यानी कि जो रॉ मटेरियल है उसको कन्वर्ट करके ब्रेड बनाकर ब्रेड को बेचेगा कौन? That is entrepreneur. Clear? तो एंटरप्रेन्योर कौन हो गया? एंटरप्रेन्योर एक पर्सन हो गया जो कि रिस्क लेता है, बिजनेस स्टार्ट करता है, यानी कि कोई मैन्युफैक्चरिंग एक्टिविटी या कोई Production स्टार्ट करता है, उसमें जो है लैंड, लेबर, कैपिटल का यूज़ करके वो जो है फिनिश गुड्स बनाता है, फिनिश प्रोडक्ट बनाता है, जिसको फाइनली कस्टमर जो है, कंज्यूमर जो है परचेज करते हैं और उसको कंज्यूम करते हैं। तो ये जो आपने देखे चार फैक्टर, लैंड, लेबर, कैपिटल और एंटरप्रेन्योर, ये चीज़ क्या कहलाते हैं? फैक्टर ऑफ Production, यानी कि Production में यूज़ होने वाली चीज़ें। तो लैंड, लेबर, कैपिटल, एंटरप्रेन्योर, इनका यूज़ करके जो है आप Production की एक्टिविटीज़ परफॉर्म करते हो। यानी कि रॉ मटेरियल को आउटपुट में कन्वर्ट करना है, फिनिश प्रोडक्ट में कन्वर्ट करना है, तो लैंड, लेबर, कैपिटल और एंटरप्रेन्योर की रिक्वायरमेंट होती है। ये अपने आप नहीं कन्वर्ट हो जाएंगे। एंटरप्रेन्योर होता है जिसके पास ये आइडिया आता है कि हम जो है ईस्ट, ग्रेन्स या फिर वाटर का यूज़ करके हम फिनिश प्रोडक्ट बना सकते हैं। क्लियर? उसने इस आइडिया को इम्प्लीमेंट करने के लिए क्या किया, लैंड यानी कि नेचुरल रिसोर्स यानी कि रॉ मटेरियल सब इकट्ठा किया, लेबर लिया, कैपिटल लगाया और इनको कन्वर्ट करके ब्रेड बनाया, ब्रेड को मार्केट में बेचा और एंटरप्रेन्योर को क्या मिलता है? प्रॉफिट मिलता है। एंटरप्रेन्योर को प्रॉफिट मिलता है। तो that is factor of production, land, labour, capital and entrepreneur. तो होप आपको Production समझ में आएगा कि क्या होता है। That is simple conversion of input into output या फिर conversion of raw material into finish product या फिर making any goods with utility that can be consumed by the customer और consumer. Wish you all the best, keep watching.